नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं UP76NEWS, खबर फर्रुखाबाद की दुनिया तक। राजेपुर में तीन हफ्ते दहाड़ा टाइगर, वन विभाग की सारी जुगत फेल, टाइगर पहुंचा पड़ोसी जनपद, राजेपुर ग्रामवासियों ने ली राहत की सांस। तो दोस्तों, खबर जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। राजेपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम उदयपुर में तेंदुए की दिखने की कवायद लगाए जा रहे थे, लेकिन कैमरे की नज़र में एक चीता देखने को मिला था। चीता को देखते ही वन विभाग एवं पुलिस टीम खासकर ग्रामवासियों में अफरा तफरी मच गई। चीता को पकड़ने के लिए कानपुर व लखनऊ से टीमें भी बुलाई गईं, परंतु कुछ हासिल नहीं हुआ। वन विभाग द्वारा लगाए गए ट्रेस कैमरों में चीता दिखाई दिया, परंतु कोई फायदा नहीं, जबकि चीते ने गायों सहित कई मवेशियों को अधखई लाशें बना दिया, जिससे राजेपुर क्षेत्र में उदयपुर ग्रामवासियों की रातों की नींदें हराम हो गईं। परंतु अब राजेपुर के उदयपुर ग्रामवासियों ने राहत की सांस ली जब पता चला कि चीता रामगंगा पार कर पड़ोसी जनपद में चला गया। टाइगर आखिर वन विभाग की कई दिन कटरी में परेड कराने बाद आखिर रामगंगा नदी को पार कर पड़ोसी जनपद की सीमा में प्रवेश कर गया, जिससे जिले के वन विभाग के अफसरों में राहत की सांस ली। दरअसल बीते लगभग तीन सप्ताह से राजेपुर के ग्राम उदयपुर कटरी में राजेपुर के टाइगर के पंजों के निशान मिलने के बाद से वन विभाग उस पर पकड़ने में हर जुगत लगाए दिखा, लेकिन उसकी एक भी जुगत काम नहीं आई। बीते दिन टाइगर के पड़ोसी जनपद हरदोई व शाहजहांपुर सीमा में दाखिल होने के कवायद लगाए गए। रविवार को इसकी पुष्टि हो गई। वन विभाग की टीमों को हरदोई शाहजहांपुर की सीमा में रामगंगा नदी की कटरी के पंजों के निशान मिले, जिससे लगभग ये तय हो गया कि टाइगर रामगंगा नदी को पार करके हरदोई शाहजहांपुर की ओर बढ़ गया। वन विभाग की टीम को हरदोई से तिमिरपुर गांव के आसपास पंजों के निशान मिले हैं। तो दोस्तों, जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसी खबर पाने के लिए। और एक बार मैं फिर आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें UP76NEWS। फिर मिलते हैं कहीं किसी और वीडियो में किसी और समस्या को लेकर किसी और खबर के साथ। तब तक के लिए मैं आपका दोस्त इरशाद अली, जय हिंद।